Hey everyone, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे, जैसे आपने थंबनेल में देखा कि हम B612 जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसको हम किस किस तरह से यूटिलाइज़ कर सकते हैं और आप अपनी थंबनेल इमेज को किस तरह से और इम्प्रूव कर सकते हैं जिससे कि वो और बेटर दिखे। तो अभी आप देख सकते हैं कि मैंने B612 application open किया हुआ है। अगर आपके पास नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आप इसमें इमेज को भी एडिट कर सकते हैं, आप इसमें अपनी फ़ोटो को भी एडिट कर सकते हैं, आप इसमें वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप इसमें इमेज को भी क्लिक कर सकते हैं विद डिफरेंट डिफरेंट फिल्टर्स और डिफरेंट डिफरेंट जो भी इफ़ेक्ट्स लगाने हैं उसके साथ। बट आपके पास कोई इमेज ऑलरेडी क्लिक्ड है, आप उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं यूजिंग B612, तो आप किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं वो सबसे पहले हम आपको वो दिखाएंगे। करें यहाँ पे हम गैलरी में जाएंगे और अपनी इमेज को हम सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अपनी इमेज को सेलेक्ट कर लिया है। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं reshape, makeup, sticker, text, effect, filter, brush, adjust, border, DSLR, body, ये सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। मेकअप पे क्लिक करेंगे। अब अगर आपने मेकअप नहीं किया हुआ है बट आप चाहते हैं कि आपकी जो इमेज जाए वो उसमें मेकअप आप थोड़ा सा दिखा सकते हैं, तो यहाँ पे मेकअप पे क्लिक किया तो style, hair colour, contour, blush, lipstick, eye colour, मतलब सारे मेकअप जो आप अप्लाई करते हैं फेस में वो सारे मेकअप यहाँ पे दिए हुए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे लिप कलर पे। जैसे ही लिप कलर पे जाएंगे और यहाँ पे बहुत सारे शेड्स दिए हुए हैं, जैसे हमारे पास लिपस्टिक के शेड होते हैं, ये मैंने लास्ट वाला सेलेक्ट किया और इसमें लास्ट से सेकेंड वन और इसको मैंने थोड़ा सा बढ़ाया। अब देखिए इसमें हम ऑटोमेटिक लिपस्टिक ऐड हो गई है। फिर हम ब्लश पे जाते हैं, ब्लश पे हम यहाँ पे आएंगे, इस पे हम सेकंड सेलेक्ट कर लेते हैं, लाइट साइज पे हम ये लगा लेते हैं, इसको हम कर देते हैं ओके। अब हमें क्या करना है, थोड़ी सी इमेज को और ब्राइट करनी है, तो अब हम जाएंगे फ़िल्टर्स पे। यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत सारे फ़िल्टर्स दिए हुए हैं, बहुत ढेर सारे, आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। जो हम यूज़ कर लेते हैं कभी कभार तो वो है हमारा ये यहाँ पे वी डी टू। जैसे ही वी डी टू पाएंगे इसको हम, हमें इतना भी नहीं दिखाना है जो आर्टिफिशियल लगे, इस पे आके एकदम लाइट सा इसको इम्प्रूव करना है। ट्वेंटी एट आई थिंक अभी बेटर लग रही है, ट्वेंटी फाइव पे कर देते हैं और इसको हम कर देते हैं ओके। जैसे ही हम इसको ओके करेंगे और हम इसको यहाँ से सेव क्लिक करके सेव कर सकते हैं। अब आपको कोई इमेज को फ़िल्टर के साथ अगर क्लिक करना है तो जैसे यहाँ पे हम सबसे पहले दिखाते हैं, ये हमारा कैमरा है, यहाँ पे मैंने एडिट किया। यहाँ पे हम जाते हैं इफ़ेक्ट्स पे, यहाँ पे बहुत सारे इफ़ेक्ट दिए हुए हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे फ़िल्टर्स दिए हुए हैं, आप चाहते हैं फ़िल्टर के साथ इमेज क्लिक हो तो देखिए यहाँ पे कलरिंग चेंज होगी, तो ये आप फ़िल्टर के साथ फ़ोटो साथ में क्लिक कर सकते हैं। तो इसमें ये भी ऑप्शन दिया हुआ है। सो ये हो गई हमारी इमेज से रिलेटेड बात। अब आते हैं वीडियो पे। तो जैसे ही हम वीडियो पे क्लिक करेंगे तो आप वीडियो को भी फ़िल्टर लगा के यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आते हैं और यहाँ पे मैंने कोई भी सेलेक्ट किया, कोई भी जो भी फ़िल्टर हमें लेना है उस फ़िल्टर का यूज़ करके हम वो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो ये हो गई वीडियो रिकॉर्ड करने की बात। अब हमें कोई वीडियो एडिट करनी है तो हम वो भी इजीली एडिट कर सकते हैं। तो ये हमने यहाँ पे वीडियो इंपोर्ट सेलेक्ट कर ली है। अब यहाँ पे देखिए क्या ऑप्शन आ रहा है, आप ट्रिम कर सकते हैं, किसी वीडियो को कट वगैरह करना है तो आप यहाँ पे ट्रिम करेंगे। जैसे ही ट्रिम पे जाएंगे तो ये हमारा इस तरह से दिया है, तो आप इस तरह से ट्रिम कर सकते हैं वीडियो को जितनी भी ट्रिम करनी है। फिर आते हैं यहाँ पे स्पीड, इसकी आप ये भी रिवर्स कर सकते हैं, स्लो मोशन या फास्ट वो भी कर सकते हैं। म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं, इसमें सारे म्यूज़िक भी दिए हुए हैं, एक्सट्रैक्ट म्यूज़िक फ्रॉम वीडियो ये भी कर सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है फ़िल्टर्स, आप कोई अपनी वीडियो जो रिकॉर्डेड वीडियो है वहाँ पे आप फ़िल्टर्स लगा सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो भी फ़िल्टर आपको पसंद हो वो आप लगा सकते हैं। सो ये यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट फ़िल्टर्स हैं, आप ये भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शन दिए हैं और फिर आप इसको कर देंगे सेव, तो ये हमारी वीडियो सेव हो जाएगी। तो अगर आपके पास ये एप्लीकेशन नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।